सवार बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया है। युवक पर बाइक सवार बदमाशों द्वारा हमले की खबर रेवाड़ी से आ रही है। अगवा करने के बाद युवक पर यह हमला किया गया, यानी पहले किडनैप किया गया और उसके बाद युवक पर हमला किया गया। गंभीर रूप से घायल युवक trauma center में भर्ती है। खड्डा बस्ती रामपुरा का रहने वाला है घायल युवक। तो कुछ बदमाश बाइक पर सवार होकर आए और युवक को पहले किडनैप किया गया, अगवा किया गया और उसके बाद उस पर हमला किया गया। युवक की कंडीशन गंभीर बताई जा रही है। घायल युवक को trauma center में भर्ती कराया गया है। खड्डा बस्ती रामपुरा का रहने वाला है घायल युवक। बदमाशों ने हमला किया, पहले अगवा किया और उसके बाद हमले की वारदात को अंजाम दिया गया। युवक गंभीर रूप से घायल है, trauma center में गंभीर अवस्था में भर्ती है। बाइक सवार बदमाशों ने इस घटना को अंजाम दिया है। रेवाड़ी की घटना और कहीं ना कहीं रेवाड़ी में बदमाशों का जो खौफ, बदमाशों का कहर जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। आए दिन इस तरह की खबरें, जब बदमाश इस तरह की वारदातों को अंजाम देते हैं। रेवाड़ी की मुख्य तौर पर बात की जाए तो कानून व्यवस्था फिलहाल कहीं ना कहीं कंट्रोल से बाहर है और इसीलिए इस तरह की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं, जब बदमाश बिना किसी खौफ के इस तरह के हमलों की वारदातों को अंजाम देते हैं। खड्डा बस्ती रामपुरा के एक युवक के ऊपर कुछ बदमाशों ने हमला किया, पहले उसे अगवा किया गया, उसके बाद इस हमले की वारदात को अंजाम दिया गया है। गंभीर अवस्था में युवक trauma center में भर्ती। इस खबर पर तमाम जानकारी के साथ संवाददाता सुरेंद्र गौड़ हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुरेंद्र, रेवाड़ी की अगर मुख्य तौर पर बात करें, ये क्या है पूरा मामला, ये बताइए। और इसके अलावा रेवाड़ी में कानून व्यवस्था के हालात, ये कहना गलत नहीं होगा कि दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं, क्योंकि बदमाश बेलगाम है। इस तरह की घटनाएं लगातार हो रही हैं रेवाड़ी के अंदर।
जी बिल्कुल, इसमें दो राय नहीं कि बदमाश है पूरी तरीके से बेलगाम हो चुके हैं। आपको बताना चाहूंगा, जिस युवक पर हमला हुआ है, इससे 15 दिन पूर्व इसके बड़े भाई पर भी हमला हो चुका है। उसको गंभीर हालत में उसके पीजीआई रोहतक कराया था रेफर। उसके बाद में जब ये छुट्टी लेकर अब यहाँ आया तो फैसले के लिए बताया जा रहा है कि दबाव बनाने के लिए अपराधियों ने उसके छोटे भाई पर भी हमला कर दिया। छोटा भाई अपने ऑटो मार्केट से अपने घर जा रहा था, तभी एक बाइक सवार आए, जबरन उसको अपनी बाइक पर बैठाकर सुनसान जगह ले गए, जहां पर चाकू से उस पर हमला किया और आरपीएस कॉलेज के पास उसका डालकर फरार हो गए। आपको ये बताना चाहूंगा कि बड़े भाई की जो शिकायत है वो रामपुरा थाने में दी जा चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। पुलिस की कार्रवाई न करने से अपराधी बेखौफ थे और उन्होंने उसके छोटे भाई पर भी हमला कर दिया। जी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सुरेंद्र तमाम जानकारी के लिए। तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से बदमाशों के जो हौसले हैं वो बुलंद हैं और पुलिस का खौफ इनमें नहीं। लगातार इस तरह की घटनाओं को रेवाड़ी के अंदर बदमाश अंजाम दे रहे हैं और लोगों में ज़रूर डर पैदा होता है जब इस तरह की घटनाएं लगातार किसी शहर में होती हैं। तो कानून व्यवस्था रेवाड़ी के अंदर फिलहाल खराब।